हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका फिर से Bharat Ek Mauj में। गणतंत्र दिवस मन चुका है, दो दो गणतंत्र दिवस मन चुके हैं और इस दौरान जो, जो यूजुअल सस्पेक्ट थे मीडिया और कुछ मीडिया की वजह से मीडिया के बाहर वाले लोग हैं जो एक ही रट में एक ही सुर में बजते रहते हैं, उन्होंने बहुत मौजें लगवाई हैं और वही सारी मौजें लेके मैं आपके पास आ गया हूँ। आइए देखते हैं Bharat Ek Mauj. ये farmers ने क्या कर डाला, किसान कह रहे थे अपने आप को, मिडिल क्लास के अभी तक पॉपकॉर्न ख़त्म नहीं हुए थे, उन्होंने पिक्चर में एंड का वायलेंस भी करके दे दिया। मिडिल क्लास का क्या सीन है, वो तो इसको सोप ओपरा की तरह देख रही थी कि उनके हिसाब से इसमें कमर्शियल ब्रेक भी होने चाहिए, उनके हिसाब से कहानी आगे बढ़नी चाहिए। और जब कहानी उनको पसंद नहीं आई तो उन्होंने बोल दिया हमें ये फिल्म ही पसंद नहीं है, हमें सोप ओपरा ही पसंद है, हम इसको छोड़ के निकल ही रहे हैं। और अलग अलग किस्म के बयान दे रहे हैं, जो व्हाट्सएप ग्रुप चल रहे हैं कॉरपोरेट्स के, फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप चल रहे हैं, उनमें लोग इस तरह की बातें लिख रहे हैं कि भैया आज तक तो मैं सपोर्ट कर रहा था इस प्रोटेस्ट को, लेकिन आज के बाद नहीं करूँगा क्योंकि ये लाल किले पे जो हुआ ये देश के नाम पे धब्बा लग गया है। पहली बात तो यार भाई, तू आजकल आज तक जब सपोर्ट कर रहा था तो किस चीज़ के लिए कर रहा था, पहले ये तो बता दे। और ये कैसा सपोर्ट है कि जो मतलब अपने हिसाब से ही होगा और तुम्हारे हिसाब से नहीं चला तो एकदम उसका सपोर्ट बंद कर दोगे। और दूसरी बात ये कि आपका सपोर्ट चाहिए किसको यार, किसी ने आपसे मांगा जाके कि आप अपने सपोर्ट करो इसको आके? इतनी एंटाइटलमेंट लेके बैठे हुए हो कि देश में जो भी कुछ होगा वो आपके सपोर्ट से ही होगा, आप सपोर्ट नहीं दोगे तो वो नाजायज़ है, वो नदारद है और उसकी कोई अहमियत ही नहीं है। इतनी सेल्फ एंटाइटलमेंट लेके बैठे हो, अपने आप को समझ के क्या रखा हुआ है। एक्चुअली में आपका सपोर्ट किसी को नहीं चाहिए। और मुझे तो ये पता चलता है प्रोटेस्ट के दौरान कि इस देश में बस लवर्स बहुत हैं, वो लोग जो कार गाड़ियों में चलते हैं, जिनके पास कार है, दिन में साल में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा अगर हो, तीन सौ सड़सठ सत्तर दिन हो, तो उसमें कार में चले, एक फैमिली में तीन तीन कार हैं, लेकिन सडनली प्रोटेस्ट के टाइम पे वो बस लवर हो जाते हैं। पूरे टाइम उनका बस के प्रति जो प्यार होता है वो बाहर निकल के नहीं आता। वो फिल्मों में दिखाते हैं ना, साइलेंट लवर्स होते हैं, मनी मन में कि छुपाना भी नहीं आता, बताना भी नहीं आता, हमें तुमसे मोहब्बत है ये कहना भी नहीं आता। तो ये कार चलाते हैं, लेकिन असली मोहब्बत इनकी बस के साथ है, क्योंकि किसी भी प्रोटेस्ट में अगर किसी भी बस को थोड़ी सी खरोंच भी आ जाए तो इनका दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। जैसे पंजाबी में कहते हैं farmers कह रहे होंगे टोटे टोटे हो गया, तो इनका दिल टोटे टोटे हो जाता है बस को देखते ही। हिंदुस्तान में देश प्रेमी से ज़्यादा बस प्रेमी मौजूद हैं और उनको प्रॉब्लम हो जाती है कि बस को कैसे दे दे। भाई अगर जो बस में चलने वाला नागरिक बोले, जो जिसकी डेली सुबह शाम आना जाना बस में ही है, तो बात समझ में भी आती है, तुम्हारा बस से क्या लेना देना यार।
हैं, तुम्हें हर चीज़ में ही दिखता है। तुम्हें जो डेढ़ सौ से ऊपर जो वो किसान मर गए हैं वो वो नहीं दिख रहे हैं, वो तुम्हें नहीं लग रहा है कि ये भी कोई आ, मतलब ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर सिंपैथी या एम्पैथी कुछ दिखानी चाहिए। तुम्हारी बस के ऊपर एम्पैथी हो रही है यार, हैं, जो लोहे लकड़ी से बना हुआ है, जो इंसान है उस पर तुम्हारी कोई एम्पैथी नहीं हो रही है। प्रोटेस्ट क्या होता है आपके हिसाब से? प्रोटेस्ट क्या होना चाहिए? मतलब दो महीने से किसान ठंड में यहाँ पे पड़े हुए हैं, आप अपनी जयपुरी रजाई के ऊपर एक रेशमी कंबल डाल के पड़े हुए हो, अपना नेटफ्लिक्स देख रहे हो और बाबू सोना कर रहे हो और बच्चे को गोद में खिला रहे हो। वो टेंट में सड़कों पे पड़े हुए हैं, हैं शांति से बैठे हुए हैं। उस वक्त तो तुम्हारे हिसाब से ठीक चल रहा था, हैं। और जब जब वहाँ पे आके ये हंगामा हुआ है, इसके भी अलग डायनेमिक से किसने कराया किसने नहीं कराया वो देखने की आपने ज़्यादा मेहनत लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप तो मुझे पता है Sudhir Chaudhury वगैरह को देख के समझ गए होंगे किस, किस किसने किया हुआ है, और ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करने का तो आपको कोई शौक है नहीं। मतलब कहने का यह है कि प्रोटेस्ट भी अगर कोई करे तो आपके हिसाब से करे। आप बताओगे कि भैया प्रोटेस्ट करने का तरीका यह है, जब तक हमको ठीक लग रहा है तब तक आपका प्रोटेस्ट जायज़ है, तब तक हम उसको सपोर्ट करें। जिस दिन हमको बुरा लगने लग गया, जिस दिन हमें बेकार लगा, जिस दिन आपने बस को कुछ बोल दिया, उस दिन हम इस प्रोटेस्ट से सपोर्ट हटा लेंगे। और फिर तो प्रोटेस्ट वाले तो घबरा गए, ओहो इनका तो सपोर्ट ही चला गया, अब हम क्या करेंगे, डर गए बेचारे यार। एक चीज मैं बोलना चाहता हूं, पंच अप करना सीखो, पंच डाउन मत करो। सताए हुए को ये बता रहे हो तूने अपने दर्द को कैसे दिखाना है, और जो सता रहा है उसको ये नहीं बोल रहे कि सताना कम करे। Punch up, don't punch down.
आज आप भारत के गणतंत्र दिवस की परेड देखना चाहते हैं या किसानों की बेशर्मी वाली ट्रैक्टर परेड देखना चाहते हैं?
दोस्तों, Sudhir Chaudhury जी ने फिर से वही काम किया जिस काम के लिए वो जग में पूरी दुनिया में मशहूर हैं और माहिर हो चुके हैं इस काम के लिए। उन्होंने हमको बताया कि उनके लिए गणतंत्र दिवस क्या है, और पहली बार Sudhir Chaudhury जी ने सच बोला। और सच क्या था, उन्होंने बताया गणतंत्र दिवस उनके लिए बचपन से क्या है कि मोहल्ले में झंडा फहराना, दोस्तों और पड़ोसियों को मिठाई बांटना और फिर घर पे बैठ के टीवी की टीवी पे परेड देखना, ये है उनके लिए गणतंत्र दिवस।
आज का दिन हमारे लिए एक त्योहार है और यह त्योहार मनाने से हमें कोई रोक नहीं सकता।
गणतंत्र दिवस क्यों मनता है, उसके पीछे की कहानी क्या है, रिपब्लिक का मतलब क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या चीज़ है, इससे Sudhir Chaudhury भाई का कोई लेना देना है ही नहीं और उनको बचपन से ही पता नहीं है, तो इसमें कोई वो हमें कोई अजीबो गरीब बात नहीं लगनी चाहिए कि अब आके भी उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन याद नहीं आ रहा है और एक बार भी उन्होंने पब्लिक के सामने कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं करी, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ उन farmers के लिए नहीं है, मेरे और आपके लिए भी है। कि ऐसा नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन की बात करके farmers को सपोर्ट कर देगा, कॉन्स्टिट्यूशन आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है और खुद Sudhir Chaudhury के लिए भी है। और लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन की उन्होंने कोई बात नहीं करी। उनके लिए गणतंत्र दिवस का मतलब सिर्फ इतना ही है जितना उन्होंने बताया, फैमिली के साथ बैठ के जो है ये टीवी पे परेड देखना। एक बात वो कहनी भूल गए, बॉर्डर पिक्चर भी देखना, तो वो बॉर्डर पिक्चर भी लगा देते इसमें, तो उनका गणतंत्र दिवस ऐसे कंप्लीट हो जाता। फिर ये शूरवीर Sudhir Chaudhury पहुंच गए लाल किला।
और हमारे जो वीर योद्धा होते थे जो आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, पहले मुगलों से लड़ते थे, तो मुगलों की सेना और सैनिक उनको ऐसे ही नीचे धक्का देते थे।
जिस दिन लाल किले पे किसान पहुंचे थे उस दिन तो ये नहीं गए। उस दिन तो ये बेचारे क्या करते हैं, अपने भोले वाले रिपोर्टर्स को भेज देते हैं, जो बच्चे अभी अभी नौकरियां ज्वाइन कर रहे हैं वो बेचारे वहां जाके गाली खाते हैं कि zee news गो बैक, फलाना न्यूज़ गो बैक। तुम अपने स्टूडियो में बैठ के कुछ भी बोलते रहते हो, भुगतना पड़ता है बच्चों को, हैं। और ये बच्चे भी एक दिन बोलेंगे भाई ये, ये, ये कैसा, अ, मतलब पावर डायनेमिक्स है कि तुम कुछ भी बोलो हम जाके वहाँ पे भुगते हैं। उस दिन तो आप गए नहीं, उसके अगले दिन पहुंचे आप अपनी सिक्योरिटी लेके। वो सिक्योरिटी लेके वहाँ पे लाल किला कुछ और ही इतिहास बता रहे हैं कि हमारे सैनिक जब मुगलों से लड़ते थे, हमारे सैनिक जब अंग्रेज से लड़ते थे तो हमारा लाल, अब लाल किला इनका हो गया है कि ये लाल किला तो खुद मुगलों ने बनाया था भाई, ये कौन सी अब बता रहे हो। फिर बता रहे हैं कि ये लाल किले की दीवार है, इसमें ये खाई है, इसमें ये प्लेटफॉर्म है। भाई सबको पता है लाल किला क्या है, तू शायद पहली बार गया होगा यार, लेकिन हम बचपन से स्कूल में पिकनिक मना मना के आ रहे हैं वहाँ पे यार कि ये लाल किला है, उसकी इतनी बड़ी दीवार है, उसके बाद इतनी बड़ी खाई है, उसके बाद ये प्लेटफॉर्म है, और यहाँ से पुलिस वाले गिराए गए, पुलिस जय जवान जय किसान में से आज जवान को गिराया गया। भाई मेरी एक बात का जवाब दे, 26 जनवरी गणतंत्र दिवस, वो गणतंत्र दिवस जिस दिन तू परिवार के साथ बैठ के, अ, मिठाइयाँ बांट के मोहल्ले में और फिर परेड देखता था, जो रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया जिसमें हमेशा कोई फॉरेन गेस्ट भी आता है चीफ गेस्ट बनने के लिए, उस दिन सो कॉल्ड टेररिस्ट जिनको आप कह रहे हो, खालिस्तानी जिनको आप कह रहे हो, वो 2 महीने से धमकी दे रहे थे कि हम घुसेंगे। उस दिन वो घुस गए लाल किले में, झंडा भी फहरा दिया उन्होंने, ये कह रहे हैं कि झंडे की बात पे भी आता हूँ, बात तो झंडा भी फहरा दिया। तो ऐसा तो हिंदुस्तान के इतिहास में कभी हुआ ही नहीं है कि 2 महीने से टेररिस्ट वार्निंग दे रहे हैं कि हम आएंगे और सरकार ने कुछ नहीं किया। इतनी पावरफुल सरकार थी हमारी तो यार कि चीन को आंख दिखाती है, पाकिस्तान को आंख दिखाती है, और ये गणतंत्र दिवस में अंदर तक घुसा लिया। इस पे भी कुछ बोल दे भाई मेरे। बहुत सारे लोगों को ये तिलमिलाहट होगी कि भाई झंडा क्यों फहरा दिया वहां पे, और वो फिर जो झंडे की असलियत तो देख लो यार, तिरंगा तो अभी भी उतना ही ऊपर फैल रहा है, उसको, उसको किसी ने हाथ नहीं लगाया, उसके नीचे झंडा फहराया गया, वही झंडा तो सिख रेजिमेंट भी फहराती है। गलवान वैली के फोटो घूम रहे हैं जहाँ पे सिख सोल्जर्स वो झंडा फहरा रहे हैं, आपने उसको खालिस्तानी झंडा बना दिया है। यार मु-, मैंने माना कि मीडियोक्रिटी का ज़माना चल रहा है, पोस्ट ट्रूथ का ज़माना चल रहा है, और जितनी आपने कम पढ़ाई लिखाई करी हो, जितनी कम आपकी जानकारी हो, उतना सक्सेसफुल होने का चांस आपका ज़्यादा है। लेकिन इतनी बेसिक बातों के लिए तो थोड़ी रिसर्च कर लिया करो ना यार कि कौन सा झंडा वहाँ पे फहरा है, कौन सा नहीं फहरा। बाकी आपका प्रोग्राम आपको मुबारक हो, आपके प्रोग्राम का नाम शायद डीएनए है, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड जो ऐसा होता है, हालांकि आपको पता नहीं होगा, आपने तो देश का डीएनए ही बदल दिया है। बहरहाल आपका प्रोग्राम आपको मुबारक हो, लेकिन अगली बार अगर आप मौका वारदात जैसे कि आप कहते हैं वहां जाओ ना, तो उस दिन जाओ जिस दिन हो रहा है, उसके अगले दिन सिक्योरिटी लेके ना जाओ, ठीक है? ओके सुधीर भाई।
In the next 24 hours, I will be announcing the formation of a new nationalist collective.
दोस्तों एक कहावत है हमारे गांव में, छाछ तो बोले ही बोले, छालनी भी बोले जिसमें बहत्तर छेद। मतलब छाछ होता है जिससे गांव में औरतें ऐसे गेहूं को अलग करती हैं धान से, हैं, वो तो बोलता है छन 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 करिए। छलनी जिससे आटा छानते हैं वो भी शोर मचा रही है जिसमें खुद ऑलरेडी बहत्तर छेद हैं, हैं, उसको तो मचाना नहीं चाहिए। तो हमारे जो अगले देशभक्त हैं arnab goswami, उनका बयान देखो, उन्होंने एक ओपन लेटर लिखा है जिसमें वो कह रहे हैं, I am announcing the launch of the Nationalist Collective. In the next few days and weeks and months, we will be reaching out to nationalist citizens, groups and organizations across India to create a committed group of Indians who will preempt and fight every attempt at targeting the nation. With the sole and clear purpose to put India first, the Nationalist Collective will be an instrument in the defense of the nation. While celebrating every aspect of India's diversity, the Nationalist Collective will emphasize the need to connect all Indians with the glue of nationalist fervor, nationalist spirit, nationalist pride, nationalist common intent, basically nationalist बकवास। पहली बात तो यही, इस आदमी को ये काम दिया किसने? किसी ने इसको बोला कि भाई तू ये कर, तेरे को जो काम दिया गया था जर्नलिस्ट होने का तू तो वही नहीं कर रहा, तेरी तो चैटें पकड़ी गई हैं जिसमें तू घपले कर रहा है, प्राइम मिनिस्टर को उल्टी सीधी बातें बोल रहा है, हैं, और, और तो और तो Kangana Ranaut तक को बोल दिया, एक रजत शर्मा है उसको भी तूने कुछ कुछ बोल दिया, और अब तू ये चला रहा है यार। तेरे को ये काम दिया किसने है? तेरे को किसी ने बोला है कि तू कोई सेना बना? और देश को कहाँ से हमला हो रहा है यार, कौन कहाँ से खतरा हो रहा है? इतनी सॉलिड गवर्नमेंट हमारे पास है, इतनी सॉलिड पुलिस फोर्स है, इतनी सॉलिड आर्मी है, वो सब क्या मतलब खाली हो गए? उनके पास कोई काम नहीं है क्या? यार तूने सबको निकम्मा बोल रहा है क्या तू, जो तू ही आके बचाएगा सबको? मतलब कुछ तो साइंस की बात करो ना यार। There is a government in place, there is a judiciary in place, there is a police force in place, there is army in place, and yet we need Arnab Goswami for nationalist projects. What's going on?
मजाक बन के रह गया है ये देश, इसका सुप्रीम कोर्ट, इसकी गवर्नमेंट, सब मजाक बन के रह गया है।
दोस्तों अब आते हैं मणिकर्णिका पे, मतलब मॉडर्न लक्ष्मीबाई, मैकेनिकल घोड़े वाली, हवा से बातें करने वाली Kangana Ranaut के ऊपर, तो जो आजकल की बहुत भारी बुद्धिजीवी भी हैं और बहुत राष्ट्र प्रेमी भी हैं। नेपोटिज्म को भी उन्होंने बाहर किया है, हालांकि arnab goswami ने ठीक नहीं किया उनके साथ, चैट में उनके बारे में अंटशंट बकवास करी है, ये ठीक नहीं, अच्छे घर के लड़के इस तरह की बातें नहीं करते। खैर बहरहाल अर्नब की बातें छोड़ो, हम कर चुके हैं। इन्होंने ट्वीट किया है, 6 brands cancelled contracts with me, some were already signed, some were closing, and said I called farmers terrorists, so they can't have me as an ambassador. Today I want to say each and every Indian who is supporting these riots is also a terrorist, including anti-national brands.
अगेन वही बात, अब तो ब्रांड भी इन्होंने एंटी नेशनल घोषित कर दिया। पहली बात तो ये कौन छह ब्रांड है जिन्होंने इनको फायर किया, मैं तो नाम जानना चाहता हूँ। हायर किया है और फिर फायर किया, इनके नाम बताओ। लेकिन फिर से वही बात, सब के सब ये बयान करे जा रहे हैं कि ये टेररिस्ट हैं, ये टेररिस्ट हैं, ये टेररिस्ट हैं। और हमारी सरकार जो कि इतनी बहादुर है कि टेररिस्ट को उनके घर में घुस के मार के आती है, यहाँ कुछ क्यों नहीं कर रही है? यहाँ क्यों इनको अंदर आने दे रहे हैं यार? यहाँ क्यों लाल किले तक पहुंच गए? और वहां तो मतलब ये तो ये दावा करते हैं कि हम तो अब वीरेंद्र सहवाग ने भी एक ट्वीट किया था कि ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट मैच जीतने के बाद, सीरीज जीतने के बाद कि न्यू इंडिया ये घर में घुस के मारता है, और तुम कह रहे हो कि टेररिस्ट की वजह से तुम्हारे ब्रांड एंडोर्समेंट कैंसिल हो रही है, टेररिस्ट की वजह से Republic Day में गंद मच गई, टेररिस्ट की वजह से लाल किले पे कोई और झंडा फैल गया। टेररिस्ट इतना कुछ कर रहे हैं यहाँ पे, तुम एक्चुअली टेररिस्ट को ब्लेम कर रहे हो तुम, या ये एक्सपोज कर रहे हो कि हमारी सरकार कितनी निकम्मी हो गई है? डिसाइड तो कर लो किसकी साइड हो तुम। टेररिस्ट पे इल्जाम लगा रहे हो, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग तुम्हारा जो जितना भी एक्सपोजर है ना, ये यही दिखा रहा है कि हमारी सरकार नकारा है। अरे बिहेव योरसेल्फ Kangana ji.
सब चंगा सी।
तो दोस्तों ये था इस बार का Bharat Ek Mauj. और कई बार ये मौजें डिप्रेस कर देती हैं, कई बार ये इतनी बेवकूफ़ी भरी होती हैं कि हमें भी लगता है यार थोड़ा तो अपना लेवल इंक्रीज कर लो यार, जैसे कि आपने ये ट्वीट और ये Nationalist Collective वगैरह के बारे में देखा। लेकिन ये नहीं करते हैं, इनका काम यही है कि मटेरियल देते रहे हमको और हम उनमें से मौज ढूंढ ढूंढ के आपके पास आते रहते हैं। और अगली बार फिर से मिलते हैं उसी प्रोग्राम में जिसका नाम है Bharat Ek Mauj. तब तक मौज लेते रहिए।
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए Bharat Ek Mauj. रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया modi मेल,
चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल, मजे में फिर भी ले चटकारे Bharat Ek Mauj. अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस, महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिमर अकबर मांगे जान के भिक्षा रोज, अरे काठ के उल्लू बन गए राजा Bharat Ek Mauj. अरे मन की बात करे हर संडे बिना किसी के रोक,
आम नागरिक कुछ भी बोले
लो आ गई
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ, पर कावड़ियों पे फूल की चादर Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj, अरे Bharat Ek Mauj.
अरे।